फिरुजाबाद में तहसीलदार ने ब्रमन के दौरान पकड़ा 12 कुंटल 50 किलो का राशन का चावल। दरसल पूरा मामला उसे वक्त का है जब फरेहाक शेत्र से ब्रमन कर लोट रहे जस्राना तहसीलदार लालता प्रसाद के सामने से एक पिकप मैक्स तेज रफ्तार से गु पूरी तक पीछा किया और उसे पकड़ कर थाना फरेहा पुलिस को सुपोर्ट कर दिया वही जब तहसीलदार लालता प्रसाद ने बताया कि यह सरकारी राशन है जो कि यह लेकर जा रहा था रास्ते में मेरी गाड़ी को देखकर उसने अपनी पिकप मैक्स को तेज गती से भागना शुरू किया तो मुझे संसे हुआ उसी को लेकर मैं जब इसका पीछा किया तो इसे पढ़कर पुलिस की सपोर्ट कर दिया है बाकी की जो राशन विभाग के अधिकारी है उन्हें अभगत करा दिया है सप्लाइ इंस्पेक्टर सभी आकर सुबह जाच करेंगे और आगे की विभागी ये कारवाए अवश्य की जाएगी सर एक संदिग्द मैक्स जो पकड़ी है जिसमें खाद्यान था सर क्या मामला था पूरा को यह मैं छिद नूमन करके मैं तैस्तिर जांत्य नगला भादो पर मैक्स संदिग्द मैं रुकवाए तो यह भागने लगा उसको रुकवा करके मैंने उसको देखा तो उसमें सरकारी खाद्यान लादा हुआ था उस गाड़ी को मैंक्स साइथ ड्राइबर साइथ पकड़ करके ला करके थाने थाना फरियां में यह सोपोस बुल्दगी में दे दिया हूं और सप्लाई इंस्पेक्टर को सुचित कर दि कर दो कर दो